पांच राज्यों के विधानसभा चुनावों में अगर ये हाल है तो 2024 लोकसभा चुनाव में क्या हाल होगा, सवाल खड़ा होता है। ये चुनाव आयोग चुनाव करवा रहा है या फिर कि बीजेपी का एजेंट बनकर बैठा है? मतलब हद होती है बेशर्मी की भी। आपको बता दें, जब ये लोग रुझानों से लेकर पोल्स में, महापोल में, महासर्वे में हार रहे हैं तो कथित तौर पर इतना घटिया खेल किया जा रहा है जिसकी तो उम्मीद भी नहीं की गई थी। एक तरफ तेलंगाना में वोटिंग चल रही है, वहीं दूसरी तरफ एक वीडियो निकलकर सामने आया है जिसमें बूथ कैप्चरिंग हो रही है। एक तरफ बूथ कैप्चरिंग हो रही है, वहीं दूसरी तरफ चुनाव अधिकारी मौज कर रहा है। इस वीडियो के सामने आने के बाद से बवाल खड़ा हो गया है। तो क्या बवाल खड़ा हो गया है, कैसे खेला किया जा रहा है, मैं आपको तफ्तीश से बताऊंगी, लेकिन सबसे पहले किस वीडियो ने बवाल मचा दिया है वीडियो दिखाती हूं। तस्वीरें आप अपनी फुल स्क्रीन पर देखिए। तो आप वीडियो में देख सकते हैं कि किस तरीके से चुनाव को मजाक बनाकर रखा है। एक तरफ चुनाव अधिकारी बैठा हुआ है, वहीं दूसरी तरफ खुल्लम खुल्ला बूथ कैप्चरिंग चल रही है। सीसीटीवी में ये सब कुछ कैद हो गया है। जब भी कोई वोट डालने के लिए जाता है तो एक अनजान शख्स आता है और ईवीएम तक उसके पास जाता है और बटन दबाकर वापस चला आता है। वीडियो में साफ दिखाई दे रहा है कि चुनाव अधिकारी वहीं पर बैठा हुआ है, लेकिन उस शख्स को लेकर कुछ बोला तक नहीं जा रहा है। रेड सर्किल में जो शख्स आपको दिखाई दे रहा है वो किस तरीके से धड़ल्ले से खुल्लम खुल्ला बूथ कैप्चरिंग कर रहा है, वीडियो में अपने आप साफ होता हुआ नजर आ रहा है। तो ये चुनाव चल रहा है, पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव है, उसकी वोटिंग है और वोटिंग में क्या कुछ हो रहा है आप इस वीडियो से अंदाजा लगा सकते हैं। अगर आप सोच रहे हैं कि ये वीडियो तेलंगाना का है तो मैं आपको बता दूं ये वीडियो तेलंगाना का नहीं बल्कि मध्य प्रदेश के भिंड का है, जो कि सोशल मीडिया पर तेलंगाना वोटिंग के बीच वायरल हो रहा है और पब्लिक इस वीडियो को शेयर करके सवाल कर रही है, अगर ऐसे ही चुनाव करवाना है तो तेलंगाना में भी वोटिंग की जरूरत क्या है। फिलहाल इस वीडियो के बाद से बवाल मच गया है। ये वीडियो जब से निकलकर सामने आया है तब से चुनाव आयोग पर कई तरह के सवाल खड़े हो रहे हैं, लेकिन चुनाव आयोग ना जाने क्या कर रहा है, सबसे बड़ा सवाल तो यही है। अभी ये दो दिन पहले एक वीडियो निकलकर सामने आया कि मध्य प्रदेश के बालाघाट में किस तरीके से पोस्टल बैलेट खोल दिए गए, हमने आपको वीडियो दिखाया। अभी खबर निकलकर सामने आई कि 11,000 पोस्टल बैलेट गायब हो चुके हैं। congress आरोप लगा रही है, चुनाव आयोग से कार्रवाई की मांग कर रही है, लेकिन मध्य प्रदेश में सुई पटक सन्नाटा कायम है। अब तेलंगाना में वोटिंग चल रही है और तेलंगाना की वोटिंग के बीच बूथ कैप्चरिंग का वीडियो निकलकर सामने आया है। मध्य प्रदेश जहां पर डबल इंजन की सरकार है और डबल इंजन की सरकार में चुनाव आयोग क्या कर रहा है, चुनाव अधिकारी क्या कर रहा है, आप वीडियो में देख सकते हैं। फिलहाल ये तो हुई मध्य प्रदेश की वीडियो की बात, बूथ कैप्चरिंग की बात। अगर मैं आपको तेलंगाना की तस्वीरें दिखाऊं तो तेलंगाना में भी आप देख सकते हैं कि किस तरीके से चुनाव चल रहा है। ये चुनाव आयोग चुनाव कर रहा है या फिर कि मजाक कर रहा है, ये समझना मुश्किल है। आप देख सकते हैं तेलंगाना में वोटिंग के ही बीच बीआरएस, बीजेपी और congress के लोग भिड़े हुए हैं। तो ये तेलंगाना का हाल है, किस तरीके से हाथापाई हो रही है, लड़ाई झगड़ा हो रहा है, आप वीडियो में साफ देख सकते हैं। लेकिन न जाने चुनाव आयोग क्या कर रहा है, ये समझना मुश्किल है। क्योंकि चुनाव आयोग को मैं बता दूं आपको कि तरह-तरह के वीडियो निकलकर सामने आ रहे हैं। चुनाव आयोग से लगातार शिकायत भी की जा रही है, लेकिन चुनाव आयोग किसी तरह का कोई एक्शन लेता हुआ नजर नहीं आ रहा है। मगर तेलंगाना में एक्शन लिया गया है, वोटिंग के दिन एक्शन लिया गया है, मगर चुनाव अधिकारियों पर किसी तरह का कोई एक्शन नहीं हुआ है। एक्शन हुआ है पुलिस अधिकारियों पर। तो क्या एक्शन हुआ है, खबर आप देखिएगा पंजाब केसरी की। देखिए इसमें लिखा है कि तेलंगाना में चुनाव आयोग की बड़ी कार्रवाई, तीन पुलिस अधिकारियों को सस्पेंड करने का दिया आदेश। तो पुलिस अधिकारियों को तो सस्पेंड कर सकते हैं, लेकिन चुनाव अधिकारियों को क्यों नहीं सस्पेंड किया जा रहा है, चुनाव अधिकारियों को लेकर क्यों नहीं जवाब दिया जा रहा है, सबसे बड़ा सवाल तो यही खड़ा होता है। फिलहाल तेलंगाना में वोटिंग की जा रही है, लोग कतार में लगे हुए हैं, बम्पर वोटिंग जारी है और इसी वोटिंग के बीच न्यूज चैनल्स ने ऐलान कर दिया है कि भारतीय जनता पार्टी तो कहीं दिखाई नहीं दे रही है। पहले चुनावों में बीजेपी का सफाया हुआ, अब खबरों में भी बीजेपी का सफाया होता हुआ नजर आ रहा है। यकीन नहीं होता तो खबर आप देखिए एनडीटीवी की। एनडीटीवी चैनल भी खबर चला रहा है कि तेलंगाना में अगर फाइट है तो सिर्फ और सिर्फ congress और बीआरएस के बीच है। देखिए एनडीटीवी में लिखा है कि तेलंगाना विधानसभा की 119 सीटों पर वोटिंग जारी, बीआरएस congress के बीच मुख्य मुकाबला। तो मोदी जी, शाह जी, नड्डा जी लगातार रैली पर रैली किए, रोड शो पर रोड शो किए, लेकिन अब खबरें निकलकर सामने आ रही कि तो बीजेपी तो है ही नहीं, बीजेपी फाइट में तो दिखाई नहीं दे रही है। फाइट में अगर कोई है तो वो है बीआरएस और congress. वैसे मैं आपको बता दूं, जो बीआरएस और congress के बीच टक्कर है ये भी कोई जोरदार टक्कर नहीं है, क्योंकि रुझान अपने आप में साफ करते हुए नजर आ रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी का तो सफाया है ही है, चार से पांच सीटें मिल रही हैं, लेकिन congress को भी बीआरएस से दुगनी सीटें मिल रही हैं। आप सर्वे देख सकते हैं, सबसे लेटेस्ट सर्वे मैं आपको दिखा रही हूं, congress को उनसठ से उनहत्तर सीटें और वहीं बीआरएस को उनतालीस से तिरालीस सीटें मिलती हुई नजर आ रही हैं। तो ऐसे हालातों में सवाल खड़ा होता है कि जब साउथ से भारतीय जनता पार्टी का सफाया होता हुआ नजर आ रहा है तो क्या मध्य प्रदेश से लेकर राजस्थान में खेला किया जा रहा है? क्योंकि तरह-तरह के वीडियो हैं, तरह-तरह की खबरें हैं, उस पर चुनाव आयोग किसी तरह का संज्ञान लेने या फिर कि जवाब देने के लिए तैयार नहीं है। आपको बता दें, जो भिंड का मैंने आपको वीडियो दिखाया है, ये जिसमें बूथ कैप्चरिंग की जा रही है और चुनाव अधिकारी मौत से बैठा हुआ है, उसमें भी बड़ा खेल है। अब खेल क्या है वो समझाने की कोशिश करती हूँ। देखिए, मैंने आपको वीडियो तो दिखा दी, अब खबर दिखाती हूँ। खबर आप देखिए एमपी तक की। देखिए, इसमें लिखा है कि एमपी इलेक्शन रिजल्ट से पहले आया चंबल से बूथ कैप्चरिंग का वीडियो, दबंग शख्स के सामने अधिकारी नतमस्तक थे। अधिकारियों को दिखाई नहीं दे रहा था, सुनाई नहीं दे रहा था, वो तो वीडियो में साफ होता हुआ नजर आ रहा है। अब इसी भिंड की अगर बात की जाए तो भिंड में जब बीजेपी के नेताजी, बीजेपी के प्रत्याशी प्रचार करने के लिए पहुंचे तो थे, तो भिंड की जनता ने दौड़ा लिया था। कैसे, वीडियो देखिए। तो आप वीडियो में देख सकते हैं, एक तरफ मैंने आपको भिंड में बूथ कैप्चरिंग का वीडियो दिखाया, वहीं दूसरी तरफ आप देखिए कि किस तरीके से बीजेपी प्रत्याशी लाल सिंह आर्य पहुंचे हुए हैं चुनाव प्रचार करने के लिए। पब्लिक उनको हाथों से धक्का दे देकर वहां से खदेड़ रही है। कितनी वजहत हुई भिंड में आप देख सकते हैं। चंबल से लेकर ग्वालियर तक बीजेपी का गढ़ माना जाता है, ज्योतिरादित्य सिंधिया की तूती बोलती है, लेकिन अब इन जगहों पर भी बीजेपी को हार का कितना डर सता रहा होगा आप इन वीडियो से अंदाजा लगा सकते हैं। अब ऐसे हालातों में बूथ कैप्चरिंग का वीडियो निकलकर सामने आया है, क्योंकि मैं आपको बता दूं भिंड को लेकर तरह-तरह की खबरें निकलकर सामने आई। एक खबर भी दिखाती हूं। खबर आप देखिए, इसमें लिखा है कि काउंटिंग के पहले भिंड कलेक्टर को हटाने की मांग, congress नेता गोविंद सिंह ने की चुनाव आयोग से शिकायत। तो पहले ही मांग करने लगे थे भारतीय जनता पार्टी वाले कि कलेक्टर को हटा दिया जाए। अब कलेक्टर को हटाने की क्यों मांग की जा रही थी, सवाल खड़ा होता है। ये खेल पहले ही से चलता रहता है, खबर दर खबर है, आप समझ सकते हैं। फिर उसके बाद वीडियो निकलकर सामने आया कि बीजेपी के प्रत्याशी को वहां से खदेड़ दिया गया है, और अब वीडियो निकलकर सामने आया है कि भिंड में बूथ कैप्चरिंग की गई है। फिलहाल भारतीय जनता पार्टी ने पहले ही जाकर इस वीडियो के सामने आते ही चुनाव आयोग से शिकायत कर दी है। अब भारतीय जनता पार्टी कितनी पाक साफ है ये अपने आप में यहाँ पर समझने वाली बात है। फिलहाल तेलंगाना में वोटिंग जारी है और तेलंगाना की वोटिंग के बीच मध्य प्रदेश और राजस्थान का बवाल थमने का नाम नहीं ले रहा है। तरह तरह के वीडियो हैं और ये वीडियो अपने आप में भारतीय जनता पार्टी का डर साबित करते हुए नजर आ रहे हैं। फिलहाल इन वीडियोस पर आप क्या सोचते हैं और तेलंगाना में जो वोटिंग जारी है उस पर आप क्या सोचते हैं कि किसका पल्ला भारी है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब बटन दबाएं, बेल आइकन दबाएं ताकि हर खबर की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। मैं priyanka, आप देख रहे थे 4 PM। फिर मिलते हैं अगली खबर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।